हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। आप देख रहे हैं मैं four one two five. तो दोस्तों यहाँ पे देखो हमने लिख रखा है माइल्ड स्टील सीट थिकनेस, ठीक है। माइल्ड स्टील क्या होता है, एक हल्के वाला स्टील ही होता है, वो भी एक लोहा ही होता है, थोड़ा हल्के वाला, एल्युमिनियम से थोड़ा हेवी होता है। तो एक होता है कि जीआई का स्टील होता है, एक होता है एसएस का स्टील, और एक होता है एमएस का स्टील, और ये जो है माइल्ड स्टील है, ठीक है। और एक कॉपर होता है, फिर बाद में ब्रास होता है, कई टाइप का जो है ये आयरन जो होता है, लोहा इस तरह का होता है, ठीक है। तो ये उसी में से एक माइल्ड स्टील है, ठीक है, हल्के वाला स्टील बोला जाता है इसको। तो उसका गेज और थिकनेस, यहाँ पे गेज थिकनेस दोनों बताऊंगा कि किस तरह से इसका देखा जाता है। यहाँ पे देख सकते हो ये जो फोटो दिख रहा है आपको, ये माइल्ड स्टील का ही फोटो है, इस तरह का दिखता है माइल्ड स्टील, ठीक है। हल्के वाला स्टील जो है ये बोला जाता है इसको, हल्के वाला स्टील, ठीक है। तो अभी हम यहाँ पे दिखाएंगे आपको, चलिए। तो यहाँ पे जो यूज़ होता है इसमें ज़्यादातर माइल्ड स्टील में, वो सात गेज से लेके अट्ठाईस गेज तक। इसमें गेज अगर देखा जाए तो एक से लेके एक से लेके चालीस गेज तक होता है, ठीक है। लेकिन यूज़ जो होता है ज़्यादातर सात से लेके अट्ठाईस तक होता है। तो जो एक्सटेंडर यूज़ होता है वो यही होता है। यहाँ पे देखो कितना है, सात गेज है, ये जो है सात गेज है। तो एम एम में देखा जाए तो फोर पॉइंट फाइव, जब सीट लोगे तो उसमें लिखा रहेगा फोर पॉइंट फाइव तो उसके बाद है यहाँ पे आठ गेज, तो ये है four point one seven four M M, ठीक है। उसके बाद है नौ गेज, तो ये है three point seven nine seven, ठीक है। उसके बाद दस गेज है यहाँ पे, तो ये आएगा दस गेज का three point four one six M M, ठीक है। पॉइंट के बाद four one six M M आ रहा है, ये ध्यान में रखना। उसके बाद है ग्यारह गेज, तो ये आता है three point zero three eight M M, okay. उसके बाद यहाँ पे बारह गेज, तो बारह गेज का जो है वो आता है two point six five six M M. उसके बाद आते हैं चौदह में, चौदह में क्या है one point eight nine seven है। इसका भी सीट जो आएगा वो आएगा वन पॉइंट एट का ही सीट आता है, ठीक है। ये सब पॉइंट सीट में नहीं लिखा होता है। उसके बाद है सोलह गेज, तो ये आता है वन पॉइंट फाइव सीट जो है वन पॉइंट फाइव का आएगा। उसके बाद है अठारह गेज, अठारह गेज में देखो one point two one four M M आ रहा है, लेकिन देखा जाए तो वन पॉइंट टू ही एम एम आएगा, ठीक है। उसके बाद है बीस गेज, बीस गेज में है zero point nine double one M M, हाँ, लेकिन ये zero point nine M M का ही होगा, ये हल्के वाला स्टील है, ये ध्यान में रखना है। उसके बाद आता है बाईस गेज, बाईस गेज है zero point seven five nine, ठीक है। तो ये सेवन फाइव ही बोला जाएगा, zero point seven five M M, ठीक है। और उसके बाद है यहाँ पे आ, ये है कितना चौबीस गेज, चौबीस गेज में क्या है जीरो पॉइंट सिक्स। और उसके बाद आता है छब्बीस गेज, तो छब्बीस गेज में आएगा zero point forty five M M, ठीक है ये। उसके बाद आता है अट्ठाईस गेज, तो अट्ठाईस गेज का जो है zero point three seven eight M M आया है। जब सीट आता है वो आएगा three three point five four zero point four five, zero point six, zero point seven five, zero point nine, one point two ऐसा आएगा, ठीक है। तो ये सारा जो है गेज हो गया, ये सारा थिकनेस हो गया। इसमें भी ये जो इधर का जो है ये पूरा गेज है, ये थिकनेस है। ये माइल्ड स्टील है। माइल्ड स्टील बोले तो एक हल्के वाला एक टाइप का स्टील ही होता है, जो मैंने आपको पहले दिखाया है, उस तरह का होता है। तो उम्मीद करता हूँ मैं आपको अच्छे से समझाया हूँ। अगर आपको थोड़ा भी डाउट हो तो आप कमेंट करो, और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पर पहली बार आए हो चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। और मिलते हैं हम आपसे एक और नई वीडियो के साथ। Thank you.